Hello everyone, welcome back to my channel Learning With Pace. Class 12th Flamingo text book का सेकंड चैप्टर Lost Spring अभी हम कंप्लीट करेंगे। And Lost Spring written by Inez Jung, she was born in the year of 1964। Lost Spring ये जो टाइटल है इसका मतलब क्या है? सबसे पहले तो स्प्रिंग का मतलब समझो। स्प्रिंग एक सीजन होता है एंड स्प्रिंग सीजन में सब लोग बहुत ही खुश होते हैं because it brings happiness, joy and hope, right? And lost spring का मतलब क्या है कि वो हैप्पीनेस, जॉय एंड होप जो, जो गुम हो चुकी है, जो अब खो चुकी है, जो लॉस्ट हो चुकी है। So lost spring is here used as a metaphor. इसको मेटाफर की तरह यूज किया है for those children who have lost their childhood, जिनका बचपन क्या हो चुका है, गुम हो चुका है, खो चुका है अब, राइट? एंड इस टाइटल का आप एक सब टाइटल भी देखेंगे। The subtitle is stories of stolen childhood. So इस चैप्टर में बेसिकली एनीस जंग ना, अ, उन बच्चों की कहानी बताती है जिनके साथ इन्होंने इंटरेक्ट किया एंड वो बच्चे जो पॉवर्टी का शिकार हैं, वो बच्चे जो डेप्राइव्ड हैं, वो बच्चे जो एफ्लुएंट फैमिली से बिलोंग नहीं करते, उनकी कहानी बताई है। तो यहाँ पर आप एक कहानी पढ़ेंगे साहिब आलम की, दूसरी कहानी पढ़ेंगे आप मुकेश की। तो यहाँ पर दो कहानी एनीस जंग ने बताई है। दोनों कहानी पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि किस तरह ये जो दोनों बच्चे हैं ये एक पॉवर्टी की ज़िंदगी जीते हैं एंड इसीलिए ये बहुत सारी चीज़ों से डिप्राइव्ड हैं एंड इस पॉवर्टी की वजह से इन बच्चों का जो बचपन है ना अब वो खो चुका है। ठीक है, चलिए सबसे पहले अभी हम बात करते हैं एनीस जंग के बारे में। यहाँ पर हम इनके बारे में पढ़ेंगे, फिर हम अपने चैप्टर की शुरुआत करेंगे। एनीस जंग का जन्म हुआ था रूरकेला में एंड इनका जो बचपन है, इनका जो एडोलेसेंस है वो हैदराबाद में हुआ था, मतलब इनकी अपब्रिंगिंग हैदराबाद में हुई थी। इन्होंने हैदराबाद के अलावा अमेरिका में जाकर भी अपनी एजुकेशन कंप्लीट की थी। इनके जो पेरेंट्स थे वो राइटर रह चुके हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत इंडिया में रहकर ही कर ली थी। ये not only India, in fact abroad में भी इन्होंने एडिटर का काम किया है, कॉलमनिस्ट का काम किया है। देखो, एडिटर एंड कॉलमनिस्ट वो होते हैं जो बड़े-बड़े न्यूज़पेपर्स में अपने आर्टिकल्स छापते हैं। इन्होंने काफ़ी सारी बुक्स भी लिखी हैं, राइट? एंड जो ये हम कहानी पढ़ रहे हैं Lost Spring Stories of Stolen Childhood, ये जो कहानी है ये वैसे बहुत बड़ी है, लेकिन इस, अ, ट्वेल्थ क्लास में हम लोग इसका एक एक्सर्प्ट देखेंगे, एक छोटा सा हिस्सा देखेंगे इस बुक का।
Here she analyzes the grinding poverty and traditions which condemn these children to a life of exploitation. आप ये देखेंगे कि किस तरीके से पॉवर्टी एंड ट्रेडिशंस के चक्कर में बच्चों के बचपन एक्सप्लॉइट हो रहे हैं। ठीक है, तो अब कहानी को हम शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इस चैप्टर में आप लोग दो स्टोरीज देखेंगे। तो जो पहली स्टोरी है उसका टाइटल है sometimes I find a rupee in the garbage, कि कभी-कभी मुझे गार्बेज में एक रुपया मिल जाता है। तो जो ये पहली स्टोरी है ये है साहिब आलम के बारे में। तो मैं पहले इस स्टोरी का एक ओवरव्यू दे देती हूँ, फिर हम इस स्टोरी को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। तो ये स्टोरी है पहले वाली स्टोरी साहिब आलम के बारे में, जो कि एक रैग पिकर होता है। रैग पिकर का मतलब कूड़ा बीनने वाला। ये डेली रैग पिकिंग करता है, इस कूड़े को ये शफल करता है। ये इस कूड़े को शफल क्यों करता है? ताकि इसे गोल्ड मिल जाए। गोल्ड का मतलब यहाँ पर क्या है? गोल्ड का मतलब है वैल्यूएबल थिंग्स। तो एक्चुअली में गोल्ड का मतलब यहाँ गोल्ड नहीं है, मतलब सोना वगैरह इसका मतलब नहीं है, यहाँ पर इसका मतलब है वैल्यूएबल थिंग्स। फॉर एग्जाम्पल, कई बार क्या होता है ना, लोग अपने महंगे सामान थोड़े टाइम यूज़ करने के बाद कूड़े में फेंक देते हैं, मतलब जब वो ख़राब हो जाते हैं सामान, या फिर बहुत सारी चीज़ें कूड़े में ऐसे मिल जाती हैं, जैसे पर्स, सैंडल, कभी कभार सिक्के मिल जाते हैं, रुपए मिल जाते हैं, राइट। तो ये जो साहिब आलम होता है ना, ये बाय प्रोफेशन रैग पिकर होता है। इसी कूड़े को ये डेली बीनता है, इसको शफल करता है हाथ से, ताकि इसको गोल्ड मिल जाए। गोल्ड का मतलब है इसको कोई वैल्यूएबल सामान मिल जाए, ठीक है। ये जो साहिब आलम है ये वैसे ढाका से बिलोंग करता है, ढाका कैपिटल है बांग्लादेश की, लेकिन इसका जो घर है, इसके माता-पिता के जो खेत खलियान हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं नेचुरल डिजास्टर की वजह से, तो इसीलिए ये ढाका छोड़कर दिल्ली में शिफ्ट हो जाते हैं। तो दिल्ली एंड यूपी के बॉर्डर पर सीमापुरी पड़ता है और सीमापुरी में ही ये रहता है। किसके साथ? अपनी फैमिली के साथ। तो जो एनीस जंग है ना, वो साहिब को डेली देखती हैं। तो साहिब से वो पूछती हैं कि तुम ये क्या कर रहे हो? तो साहिब कहता है कि मैं गोल्ड ढूंढ रहा हूँ। तो एनीस जंग पूछती हैं कि क्या तुम स्कूल नहीं जाते? मतलब जो हमारी ऑथर है ना, जिन्होंने ये चैप्टर लिखा है, वो साहिब से पूछती हैं कि क्या तुम स्कूल नहीं जाते? तो साहिब रिप्लाई करता है कि नो, मैं स्कूल नहीं जाता। तो वो पूछती हैं क्यों? तो साहिब कहते हैं क्योंकि मेरे घर के पास कोई स्कूल नहीं है। तो एनीस जंग कहती है कि अच्छा, अगर मैं स्कूल बनवा दूं तो क्या तुम स्कूल जाओगे? तो साहिब कहता है यस, मैं ऑफ कोर्स स्कूल जाऊंगा। अब कुछ दिनों के बाद साहिब एनीस जंग को देखता है और हमारी ऑथर से जाकर साहिब पूछता है कि क्या आपने स्कूल बनवा दिया? तो उस टाइम पर एनीस जंग रिप्लाई करती है कि स्कूल बनने में ना टाइम लगता है, ठीक है।
अब आगे ऐसे कहानी बढ़ती रहती है। फिर लास्ट में एक दिन एनीस जंग ये देखती है कि जो साहिब है ना, ये अब एक टी स्टॉल पर काम करने लग गया है। ठीक है, एक चाय की दुकान पर ये काम करने लग गया है और इसको वहाँ पर खाना भी मिलता है, 800 रुपीज़ भी मिलते हैं इसे पर मंथ, राइट। लेकिन वो ये नोटिस करती है कि भले ही इसको 800 रुपये पर मंथ मिल रहा है या खाना मिल रहा है टी स्टॉल में काम करने के बाद, लेकिन ये साहिब यहाँ पर अनहैप्पी है, ये खुश नहीं है। तो एनीस जंग ये नोटिस करती है ये यहाँ पर खुश इसलिए नहीं है because इसकी यहाँ पर फ्रीडम ख़त्म हो जाती है। जबकि जब ये रैग पिकिंग का काम करता था, ये रैग पिकर था, तब ये बहुत खुश रहता था क्योंकि ये अपनी मर्ज़ी का मालिक था, ये अपना, अपनी लाइफ का ये मास्टर था, राइट। लेकिन अब ये किसी के अंडर काम करता है तो ये बोझ फील करता है एंड ये अनहैप्पी है। सो ये है हमारी पहली स्टोरी का ओवरव्यू। तो मैं आपको पहली स्टोरी लाइन बाय लाइन पढ़ा के फिर दूसरी स्टोरी का ओवरव्यू दे के फिर उसको लाइन बाय लाइन समझाऊंगी। Why do you do this? I ask Sahib, whom I encounter every morning scrounging for gold in garbage dumps of my neighborhood. Encounter का मतलब यहाँ पर क्या है? एनीस जंग डेली साहिब को देखती है, डेली सुबह देखती है। स्क्राउंजिंग का मतलब होता है किसी चीज को ढूंढना। तो साहिब किसको ढूंढता है? गोल्ड को ढूंढता है। कहाँ पर? गार्बेज डंप्स में। सो बेसिकली एनीस जंग जो है ना, जहां पर ये रहती हैं, इनके पड़ोस में, इनके घर के पास में गार्बेज डंप है। वहां पर साहिब डेली आता है सुबह एंड वो इस गार्बेज को शफल करता है ताकि उसे गोल्ड मिल जाए। गोल्ड यहाँ पर आयरनिकली वैल्यूएबल थिंग्स के लिए यूज हुआ है, ठीक है। तो साहिब डेली सुबह आता है कूड़ा बीनने ताकि उसे यहाँ पर गोल्ड मिल जाए। तो इसीलिए एनीस जंग उसे जब डेली देखते हैं तो पूछती है कि why do you do this, कि तुम ये क्यों करते हो। फिर आगे एनीस जंग हमें साहिब के बारे में थोड़ा सा बताती है। Sahib left his home long ago, कि साहिब जो है अपना घर बहुत सालों पहले छोड़कर आ चुका था। तो यहाँ पर ये कौन से घर की बात करती हैं? साहिब का वो घर जो ढाका में था। हमारे भारत की जो नेबरिंग, अ, कंट्री है which is Bangladesh, उसकी जो कैपिटल है वो है ढाका। तो ढाका में साहिब के पेरेंट्स का घर भी था, फील्ड्स भी थे, खेत खलियान थे इनके अपने। Set amidst the green fields of Dhaka, his home is not even a distant memory. तो साहिब जो है वो ढाका में जो इनके खेत हुआ करते थे उन ग्रीन फील्ड्स के बीच में ये लोग रहते थे, लेकिन इसे अपने घर के बारे में कुछ भी याद नहीं है क्योंकि ये बहुत साल पहले अपने घर छोड़कर आ चुके थे।
There were many storms that swept away their fields and homes, his mother tells him. तो जो साहिब की मदर है ना, वो साहिब को ये बता चुकी है कई बार कि ढाका ये इसलिए छोड़कर आए थे क्योंकि वहाँ पर बहुत बार तूफ़ान आया, नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से उनके जो खेत थे, उनके जो घर थे, वो र्यून हो गए थे, वो नष्ट हो गए थे। तो इसीलिए इन्होंने ढाका छोड़ा और ये एक बड़े शहर में आए। कहाँ पर आए? दिल्ली में। That's why they left, I mean they left Dhaka looking for gold in big city where he lives now. तो ये बड़े शहर में आए थे अपने सर्वाइवल के लिए जहां ये अब रह रहे हैं। I have nothing to do, he mutters looking away. Muttering का मतलब होता है धीमी सी आवाज में बोलना। तो जब एनीस जंग ये पूछती हैं कि तुम ये क्यों कर रहे हो, तो उस टाइम पर जो साहिब आलम है वो कहता है I have nothing else to do, कि मेरे पास कुछ और करने को नहीं है। और वो ये बात मटरिंग करके कहता है, धीमी सी आवाज में कहता है यहाँ वहां देखकर। Go to school, I say gullibly, realizing immediately how hollow the advice must sound. Gullibly का मतलब होता है जब हम कोई बात कॉन्फिडेंटली बोल देते हैं बट विदाउट रियलाइजिंग, मतलब हम बिना सम-, सोचे समझे कोई बात कॉन्फिडेंटली बोल दें उसे हम ग्लिबली कहते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही, अ, साहिब आलम कहता है कि मेरे पास कूड़ा बीनने के अलावा कुछ नहीं है, तो उस टाइम पर एनीस जंग कहती है कि स्कूल जाओ। अब ये बात बहुत कॉन्फिडेंटली बोलती है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो रियलाइज़ करती है कि ये उसने क्या कह दिया, क्योंकि स्कूल जाने वाली एडवाइस तो होलो है, मतलब मीनिंगलेस है। क्यों? क्योंकि अब वो ये सोचते हैं कि ये तो कूड़ा बीनता है और इनके लिए स्कूल जाना is a big thing, right? तो स्कूल कैसे जाएगा ये? तो थोड़ी देर बाद वो रियलाइज़ करते हैं कि उसने स्कूल जाने वाली बात जो कही है वो अभी मायने नहीं रखती है। क्यों? क्योंकि इस बच्चे के लिए अभी सर्वाइवल इसकी प्रायोरिटी है, इसके घर वालों के लिए इनकी सर्वाइवल प्रायोरिटी है। अगर ये दो वक्त का खाना भी खा ले वो ही बहुत बड़ी बात है इन लोगों के लिए। There is no school in my neighbourhood. अब जैसे ही एनीस जंग ये कहते हैं स्कूल जाओ, उसी टाइम साहिब आलम रिप्लाई करता है कि मेरे घर के पास तो कोई स्कूल नहीं है। When they build one I will go. फिर वो कहता है कि अगर वो लोग एक स्कूल बना देंगे तो मैं बिल्कुल जाऊंगा स्कूल में। If I start a school, will you come? I ask, half joking. Yes, he says, smiling broadly. तो ये सब बातें जब हो रही होती हैं तो एनीस जंग साहिब आलम से पूछती हैं थोड़े से मजाक के मूड में कि अगर मैं स्कूल शुरू करूं तो क्या तुम आओगे? ये सुनते ही साहिब आलम कहता है यस, मैं ज़रूर आऊँगा। A few days later I see him running up to me. अब कुछ दिनों के बाद एनीस जंग देखती हैं कि साहिब आलम उनकी तरफ भागा भागा आता है और उनसे पूछता है इज़ योर स्कूल रेडी, कि क्या आपका स्कूल रेडी हो चुका है? It takes longer to build a school I say.
ऐसा क्वेश्चन सुनते ही एनीस जंग कहती हैं कि स्कूल बनने में टाइम लगता है। Embarrassed at having made a promise that wasn't meant, और इसको अपने प्रॉमिस पर थोड़ी सी एम्बेरसमेंट फील होती है क्योंकि एनीस जंग कहते हैं कि उन्होंने एक ऐसा झूठा वादा किया था जो कभी पूरा नहीं हो सकता था। But promises like mine abound in every corner of his bleak world. Bleak का मतलब होता है खाली दुनिया, अबाउंड का मतलब होता है लार्जेस्ट इन नंबर। तो यहाँ पर एनीस जंग कहती हैं कि जैसा झूठा वादा एनीस जंग ने साहिब आलम को किया, वैसे ही बहुत सारे लोग होंगे एनीस जंग की तरह जो ऐसे झूठे वादे करते होंगे किसकी दुनिया में? साहिब आलम की खाली दुनिया में। वो ब्लीक वर्ल्ड, वो खाली दुनिया जिसमें सिर्फ और सिर्फ पॉवर्टी है। सो बेसिकली यहाँ पर वो एक चीज़ और कह रही है कि पुअर लोगों को ना बहुत सारे फॉल्स प्रोमिसेस करते हैं, जैसे कि उनको बेसिक फैसिलिटी दिलाने का वादा करते हैं। बहुत सारे जो, अ, राजनेता लोग हैं या जो अपर हैंड वाले लोग हैं वो बेसिकली ऐसे झूठे वादे इन पुअर लोगों से करते हैं कि इनको बेसिक फैसिलिटी देंगे, तुम्हारे लिए हम हॉस्पिटल ओपन कराएंगे, तुम्हारी एजुकेशन के लिए हम स्कूल ओपन कराएंगे, लेकिन ये सारे वादे क्या होते हैं? झूठे होते हैं। तो इसीलिए ना एनीस जंग को भी एम्बेरसमेंट फील होती है कि पहले तो वो स्कूल ओपन करने की बात करती है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि उसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। After months of knowing him, I ask his name, Sahib Alam, he announces. So बहुत बार एनीस जंग साहिब आलम को देख चुकी थी काफ़ी महीनों से, तो वो जानने लग गई थी उसको और उससे उसका नाम पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो रिप्लाई करता है Sahib Alam. He doesn't know what it means. Anees Jung कहती है कि उसे पता नहीं था कि उसके नाम का मतलब क्या है। If he knew its meaning, Lord of the universe, he would have a hard time believing it. फिर वो कहते हैं कि अगर उसे पता होता ना उसके नाम का मतलब, उसे उस नाम पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि उसके नाम का मतलब क्या है, लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, मतलब यूनिवर्स का लॉर्ड। अब यहाँ पर ये क्यों कहती हैं कि साहिब आलम को विश्वास नहीं हो गया अपने नाम के मतलब पर? क्योंकि अगर हम उसकी रियल कंडीशन देखें तो रियल कंडीशन में वो पॉवर्टी में जीता है और उसके नाम का मतलब क्या है, उसके नाम का मतलब है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। तो दोनों ही क्या है, एक कॉन्ट्राडिक्शन है एक दूसरे में, मतलब रियल जिंदगी कुछ और है, नाम का मीनिंग कुछ और है। तो इसलिए वो कहते हैं कि अगर उसका अपने नाम का मतलब पता होता ना तो शायद उसे विश्वास भी नहीं होता। Unaware of what his name represents, he roams the street with his friends, an army of barefoot boys who appear like the morning birds and disappear at noon. Over the months, I have come to recognize each of them.
फिर एनीस जंग कहती हैं कि उसे अपने नाम का मतलब नहीं पता था और वो अपने साथ एक आर्मी ऑफ बेयरफुट बॉय, मतलब उसके साथ उसकी पलटन रहती थी, उसके दोस्तों की पलटन, राइट। एंड ये सभी दोस्त जो है नंगे पांव घूमते थे, बेयरफुट, नंगे पांव सड़कों में घूमते रहते थे और सुबह वो निकलते थे ताकि वो इस कूड़े को शफल करके इसमें से गोल्ड ढूंढे। तो ये पूरी की पूरी जो साहिब आलम की आर्मी थी, जो इसके दोस्तों की पूरी पलटन थी, ये सुबह मॉर्निंग बर्ड्स की तरह निकलते और नून होते, दोपहर होते ये लोग डिसअपियर हो जाते थे। Over the months I have come to recognise each of them. अब एनीस जंग कहती है कि मैं बहुत महीनों से इनको देख रही थी, तो अब वो बहुत लोगों को, आई मीन, uh, ऑलमोस्ट इन सबको रिकग्नाइज करने लगी थी, पहचानने लगी थी। Why aren't you wearing chappals, I ask one. तो यहाँ पर जो ये आर्मी ऑफ बेयरफुट बॉयज है, मतलब वो लड़के जो नंगे पांव रहते हैं, तो ये किसके दोस्त थे? ये सारे के सारे साहिब आलम के दोस्त थे, ठीक है। साहिब आलम का अपना पूरा एक गैंग था। तो उनमें से किसी से एनीस जंग ये पूछते कि तुमने चप्पल क्यों नहीं पहन रखी? My mother did not bring them down from the shelf, he answers simply. तो इस बात पर वो लड़का रिप्लाई करता है कि मेरी मदर ने शेल्फ से मुझे चप्पल लाकर नहीं दी, इसलिए नहीं पहने। Even if she did, he will throw them off, adds another who is wearing shoes that do not match. तो जब एनीस जंग इस लड़के से पूछते हैं कि तुमने चप्पल क्यों नहीं पहनी हुई, तो वो रिप्लाई करता है कि मैंने चप्पल इसलिए नहीं पहनी क्योंकि मेरी मदर ने ना, अ, जो शेल्फ होते उससे उतार कर मुझे चप्पल नहीं दी। तो इतने में उसी पूरी पलटन में एक और लड़का होता है जिसने जूते तो पहने हैं लेकिन वो जूते मिसमैच हैं, मतलब उनका कलर अलग-अलग है। तो अब वो इस बात पर रिप्लाई करता है कि वैसे भी अगर इसकी मदर इसे जूते दे देती ना तो ये उन जूतों को फेंक देता। When I comment on it, he shuffles his feet and says nothing. तो एनीस जंग ये देखती है कि इस लड़के ने जो जूते पहने हैं, मतलब जिसने ये जवाब दिया उसने जो जूते पहने हैं वो मिसमैच है। तो अब इस बारे में एनीस जंग उससे पूछती है कि तुमने मिसमैच जूते क्यों पहने हुए हैं। तो अब वो कुछ रिप्लाई नहीं करता, लेकिन अपने पाँव को शफल करता है एज if वो अपने जूते छुपाना चाहता है। तो इतने में एक तीसरा लड़का उस पूरी पलटन में से बोलता है, I want shoes, कि मुझे भी जूते चाहिए। Who has never owned a pair all his life. तो अनीस जंग को पता चलता है कि इसने अपनी पूरी जिंदगी में एक पेयर जूता कभी भी नहीं पहना। So traveling across the country, I have seen children walking barefoot in cities on village roads. यहाँ पर अनीस जंग कहती हैं कि उन्होंने अक्रॉस द कंट्री काफ़ी ट्रैवल किया है और बहुत ऐसे बच्चे देखे हैं जो बेयरफुट थे। बेयरफुट मतलब नंगे पांव थे। उन्होंने शहरों में, गांव की गलियों में ऐसे बहुत बच्चे देखे हैं जो नंगे पांव घूमते हैं।
It is not lack of money, but a tradition to stay barefoot is one explanation. I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. Perpetual का मतलब never ending cycle. तो यहाँ पर, अ, अनीस जंग कहती हैं कि वैसे उन्होंने बहुत बच्चे देखे हैं जो नंगे पांव घूमते हैं शहरों में भी गांव में भी, लेकिन उनको एक एक्सप्लेनेशन हमेशा ये मिला है कि वो पैरों में चप्पल इसलिए नहीं पहनते कि उनके पास पैसों की कमी है, बल्कि इसलिए नहीं पहनते क्योंकि ये उनके ट्रेडिशन में है, ये उनका ट्रेडिशन कहता है कि नंगे पांव रहो। तो अब वो इस चीज़ पर वंडर करती हैं, क्या ये ट्रेडिशन के नाम पर अपनी पॉवर्टी को हाइड करना चाहते हैं कि भाई ये कभी पॉवर्टी से तो निकल नहीं पाएंगे, it is never ending process for them. तो यहाँ पर वो ऐसे वंडर होती हैं, मतलब वो ऐसे आश्चर्यचकित हो जाती हैं कि क्या ये जो बच्चे हैं ये अपने इस पॉवर्टी को हाइड कर रहे हैं ट्रेडिशन के नाम पर। I remember a story a man from Udupi once told me. Udupi is in Karnataka state. तो यहाँ पर अनीस जंग कहती हैं कि अब ना उनको एक ऐसे आदमी की स्टोरी याद आ गई है जो उडुपी से था और उसी ने ये स्टोरी अनीस जंग को बताई थी। तो उसने क्या बताया था अपनी स्टोरी में? As a young boy, he would go to school past an old temple where his father was a priest. तो जो ये, ये बंदा है ना उडुपी से, इसने बताया कि जब ये यंग बॉय था तो जब ये स्कूल जाता था तो इसके स्कूल के बीच में रास्ते में ओल्ड टेम्पल, एक पुराना मंदिर पड़ता था। उसी मंदिर में इसके फादर एक पुजारी थे। He would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. लेकिन वो डेली उस मंदिर में रुकता, उस मंदिर में जाकर भगवान के आगे वो प्रेयर करता था कि उसे एक पेयर ऑफ शूज़ मिल जाएं। 30 years later I visited his town and temple. तो 30 साल के बाद अनीस जंग डिसाइड करती हैं कि वो इसी टाउन में, मतलब उडुपी में जाएंगी, उस टेम्पल में जाएंगी जहाँ पर ये लड़का हमेशा क्या किया करता था, अ, प्रे किया करता था पेयर ऑफ शूज़ के लिए। Which was now drowned in an air of desolation. फिर वो बताती हैं कि उडुपी जो है अब क्या हो चुका है, ये ड्राउंड हो चुका है। ड्राउंड किस चीज़ में? डेजोलेशन में। तो डेजोलेशन का मतलब क्या होता है? डेजोलेशन का मतलब होता है स्टेट ऑफ बीइंग एम्प्टी, मतलब वीरान सी जगह हो चुकी है, अब इस जगह पर कोई नहीं रहता या बहुत कम लोग रहते हैं। In the backyard where lived the new priest. तो जब ये 30 साल बाद जाती है ना अनीस जंग उसी टेम्पल में, उसी टाउन में, तो देखते हैं कि बैकयार्ड में अब नया प्रीस्ट आ चुका है।
There were red and white plastic chairs, और वहाँ पर रेड एंड वाइट कलर की प्लास्टिक चेयर्स रखी हुई हैं। A young boy dressed in grey uniform wearing socks and shoes arriving panting and threw his school bag on a folding bed. फिर वो बता रहे हैं कि ये जो नया पुजारी है ना, इसका बेटा स्कूल से आता है और उसने स्कूल के कपड़े पहने हुए हैं, मतलब यूनिफॉर्म पहनी हुई है, सॉक्स पहनी हुई है, शूज़ पहने हुए हैं, और जब वो स्कूल से आता है तो वो पेंटिंग करता है। पेंटिंग का मतलब हाँफता है। क्यों? क्योंकि जब हम स्कूल आ, स्कूल से घर जाते हैं, हम थक जाते हैं तो हम हाँफने लगते हैं। सो बेसिकली वो बता रही है कि वो बच्चा जब स्कूल से घर आया तो वो पेंटिंग कर रहा था और उसने घर आकर अपने फोल्डिंग बेड पर अपना स्कूल का बैग फेंक दिया। Looking at the boy, I remembered the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes, let me never lose them. फिर ये कहती हैं कि उस लड़के को देखकर उनको उस लड़के की बात याद आ गई जिनसे वो 30 साल पहले मिली थी, और उसकी बात याद आने के बाद वो कहती हैं कि वो ना हमेशा गॉडेस से प्रे किया करता था पेयर ऑफ शूज़ के लिए, और गॉडेस ने भी उसकी जो प्रेयर है वो ग्रांट कर दी थी, मतलब उसकी विश पूरी कर दी थी और उसके पे-, उसको पेयर ऑफ शूज़ दिए। तो उस लड़के ने कहा, जो इसको 30 साल पहले मिला था ना अनीस जंग को, उसने कहा था let me never lose them, कि काश कभी ये जूते मुझसे गुम ना हो। Young boys like the son of the priest now wore shoes, but many others like rag pickers in my neighborhood remain shoeless. फिर वो यहाँ पर कहती हैं कि जो ये नए पुजारी का बेटा है इसने जूते पहने हुए हैं, लेकिन उनके घर के पास में या अदर जगह पर जो रैग पिकर्स रहते हैं, जो कूड़ा बीनने वाले लोग हैं, वो हमेशा शूलेस होते हैं, वो हमेशा नंगे पांव घूमते हैं। My acquaintance with barefoot rag pickers leads me to Seemapuri, a place on the periphery of Delhi, yet miles away from it metamorphically. तो यहाँ पर अनीस जंग बता रही है कि जो ये बच्चों की पलटन थी, नंगे पांव घूमते थे सुबह सुबह और सारे कूड़े करकट को शफल करते थे कि भाई इनको गोल्ड मिल जाए, तो इन बच्चों की पलटन में से एक बच्चा अनीस जंग को सीमापुरी लेकर जाता है। सीमापुरी कहाँ पर है? It is in the periphery of Delhi, Delhi के आउटर एरिया में है। तो पेरिफेरी का मतलब क्या होता है? आउटर एरिया, या ये कह लो outskirt area. Yet miles away from it metamorphically. तो देखो अनीस जंग यहाँ क्या बोलना चाह रही हैं कि देखा जाए तो सीमापुरी दिल्ली में ही पड़ता है, दिल्ली के आउटस्कर्ट एरिया में है, दिल्ली के बॉर्डर पर है, लेकिन एट द सेम टाइम ये दिल्ली से बिल्कुल दूर है। तो ऐसा ये क्यों कहती हैं? ऐसा ये इसलिए कहती हैं कि सीमापुरी में रहने वाले जितने भी लोग हैं, इनकी कंडीशन जो है ना रहने की, वो बिल्कुल अलग है उन लोगों से जो दिल्ली के मेन स्ट्रीम में रहते हैं।
Those who live here are squatters who come from Bangladesh back in 1971. तो जितने भी लोग सीमापुरी में यहाँ रह रहे हैं वो यहाँ पर 1971 में आए थे बांग्लादेश से एंड ये सभी लोग स्क्वाटर्स हैं। स्क्वाटर्स का मतलब क्या होता है? जो बिना लीगल परमिशन के कहीं पर रहने लग जाए। Sahib's family is among them. और सीमापुरी में जितने रैग पिकर्स रहते थे उनमें से एक फैमिली साहिब आलम की फैमिली भी थी। Seemapuri was then a wilderness. Seemapuri उस टाइम पर एक वेस्ट लैंड था, एक वाइल्डरनेस था। वेस्ट लैंड या वाइल्डरनेस का मतलब क्या होता है? जहां पर लोग नहीं रहते, जो अनकल्टिवेटेड इलाका होता है। It still is but it is no longer empty. तो अनीस जंग कह रही हैं कि आज भी ये जो एरिया है ना, ये एक वेस्ट लैंड ही है, बट यहाँ पर आज के टाइम पर आपको बहुत सारे रैग पिकर्स मिल जाएंगे। ये आज के टाइम पर एम्प्टी नहीं है। In structure of mud with roofs of tin and tarpaulin, devoid of sewage, drainage और running water, live 10,000 rag pickers. फिर अनीस जंग बता रही हैं कि यहाँ सीमापुरी में अब आज के टाइम पर 10,000 रैग पिकर्स रहते हैं एंड इनकी जो झुग्गी झोपड़ी बनी हुई है वो मड की बनी हुई है एंड ऊपर छत के लिए इन्होंने, अ, टिन की एक पतली सी शीट रखी हुई है। टारपोलिन जो एक, अ, प्लास्टिक मटेरियल है और ये लीक प्रूफ होता है, वो इन्होंने छत के ऊपर रखा हुआ है ताकि बारिश वगैरह के टाइम पर ये बचे रहें। लेकिन ये जो इलाका है ना, ना यहाँ सीवेज सिस्टम है ना ड्रेनेज सिस्टम है, सो यहाँ पर पूरा जो है पानी वगैरह भरा रहता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये इलाका आज भी एक आप कह सकते हो वेल मेंटेन्ड नहीं है, स्टिंकी इलाका है। They have lived here for more than 30 years without an identity. तो जितने भी रैग पिकर्स यहाँ रह रहे हैं तो वो लगभग 30 सालों से ज़्यादा इनको टाइम हो चुका है, इनके पास आइडेंटिटी नहीं है इनकी, विदाउट परमिट्स। तो आइडेंटिटी का मतलब है कोई आईडी कार्ड नहीं है, कोई आधार कार्ड नहीं है। विदाउट परमिट्स का मतलब है कि ये बिना किसी परमिशन के यहाँ रह रहे हैं, कोई ऐसे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट पर इनको यहाँ सेटलर नहीं बनाया गया। ये यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पर, अ, स्क्वाटर्स हैं basically. But with ration cards that their names on voters list and enable them to buy grain. Food, food is more important for survival than an identity. तो कहने का मतलब यहाँ ये है कि इन लोगों के पास इनका आधार कार्ड, इनका आईडी कार्ड ये हो या ना हो, लेकिन इन सब के पास राशन कार्ड ज़रूर है।
क्योंकि राशन कार्ड से क्या होता है कि इनका नाम वोटर लिस्ट में चढ़ जाता है। और अब होता ये जो पॉलिटिशियंस है ना, ये इनको इस तरीके से ग्रीड करते हैं कि वो इनको खाना प्रोवाइड करते हैं। राशन कार्ड दिख, आई मीन जब ये राशन कार्ड अपना दिखाते हैं ना तब इनको खाना मिल जाता है, लेकिन साथ ही साथ जो इनको खाना दे रहे हैं जो पॉलिटिशियंस, ये उनको वोट देते हैं इस चीज़ के बदले। Food is more important for survival than an identity. तो देखो फूड मतलब खाना आईडी से ज़्यादा, आइडेंटिटी से ज़्यादा, एक पहचान से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि सर्वाइवल के लिए आइडेंटिटी नहीं, फूड चाहिए होता है, राइट। तो यहाँ पर आप मतलब समझ गए कि आईडी कार्ड नहीं होता लेकिन राशन कार्ड ज़रूर होता है, क्योंकि इनका नाम फिर वोटिंग लिस्ट में आ जाता है, ये वोटर बन जाते हैं एंड ये वोट कास्ट कर सकते हैं। अब राशन कार्ड दिखाकर इनको गवर्नमेंट खाना देती है एंड ये उसके बदले गवर्नमेंट को वोट डालते हैं, वोट कास्ट करते हैं। If at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here rather than in the fields that gave us no grain, says a group of women in tattered saris when I asked them why they left in their beautiful land of green field and rivers. देखो अब ये होता है कि अनीस जंग जो है ना वो एक ग्रुप ऑफ विमेन से बात करती है, मतलब एक ना, अ, ग्रुप ऐसा बैठा हुआ था कुछ औरतों का जिन्होंने टैटर्ड साड़ीज पहनी हुई थी, मतलब फटी पुरानी साड़ी, मैली साड़ी पहनी हुई थी। तो उनमें से ये एक से पूछती हैं कि अनीस जंग पूछती हैं why they left their beautiful land of green fields and rivers, कि वो बांग्लादेश क्यों छोड़कर आए, क्योंकि वहाँ पर वो बहुत ही ब्यूटीफुल लैंड में रह रहे थे जहाँ पर उनके खेत खलियान थे, सुंदर सुंदर नदियाँ हैं वहाँ पर। तो वो ऐसी ब्यूटीफुल ग्रीन लश फील्ड को छोड़कर यहाँ दिल्ली में सीमापुरी जैसी जगह पर क्यों रह रहे हैं। तो उनमें से उन, अ, लाइक ग्रुप ऑफ वुमेन में से एक ने क्या रिप्लाई किया, तो देखो एक लेडी है जिसने ये कहा उनमें से that if at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here. तो वो कहती हैं कि हमें अगर ढाका की बात आप करो या बांग्लादेश की बात करो, वहाँ पर हमारे फील्ड और हमारे जो लाइक खेत खलियान और घर वो सब नष्ट हो गए थे स्टॉर्म की वजह से। अब वहाँ पर तो हमें कुछ मिल नहीं रहा था। हम दिल्ली इसलिए हैं, मतलब सीमापुरी इसलिए रह रहे हैं क्योंकि at the end of the day जब हम अपना और अपनी फैमिली का पेट भरकर शांति से अपने बेड पर सोने चले जाते हैं तो इससे अच्छा क्या है।
हम अपनी फैमिली का पेट भर पा रहे हैं सीमापुरी में रहकर, हम आराम से जाकर सो पा रहे हैं, हमारे बच्चे भूखे नहीं रहते, उनका स्टमक एक नहीं होता भूख के मारे, उनका पेट दर्द नहीं होता भूख के मारे। तो हम रहेंगे ऐसी जगह पर ही ना जहाँ पर हमें खाना मिले, ना कि ऐसी जगह पर जहाँ हमारा घर तो हो बट हमें खाना ना मिले। तो यहाँ पर बेसिकली ये लेडी कहना चाहती है कि सीमापुरी में भले इनकी हालात कितने भी बेकार हों, लेकिन इनको खाना मिल जाता है, दो तीन वक्त की रोटी मिल जाती है, इनका पेट नहीं दुखता रात को सोते वक्त भूख की वजह से, तो इससे ज़्यादा इनको और क्या चाहिए। Wherever they find food they pitch their tents and become transit homes. Transit homes का मतलब है टेम्परेरी होम्स। तो यहाँ पर अनीस जंग बता रही है हमें कि जहाँ भी इनको खाना मिलता है, मतलब ये ना खाने पर डिपेंडेंट है ऑब्वियसली कि इनको अगर दो वक्त की रोटी मिल जाए इससे अच्छा इनके लिए कुछ नहीं है। तो जहाँ जहाँ इन्हें खाना मिलता है दे पिच देयर टेंट्स, मतलब वहाँ पर ये अपना टेंट, एक अपना तंबू गाड़ देते हैं और वहीं पर जाकर ये रहने लग जाते हैं, लेकिन वो इनका घर ट्रांजिट होता है, टेम्परेरी होता है। Children grew up in them becoming partners in their survivals. और इन्हीं ट्रांजिट होम्स में इनके बच्चे पलते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, साथ साथ वो अपने पेरेंट्स के लिए एक पार्टनर की तरह काम करते हैं। मतलब माता पिता भी काम कर रहे हैं, इनके बच्चे भी इनके साथ पैसे के लिए, कमाने के लिए वो भी इनके साथ लग जाते हैं कूड़ा बीनने के लिए। And survival in Seemapuri means rag picking. फिर वो बता रही हैं कि अगर सीमापुरी में सर्वाइव करना है तो इनको रैग पिकिंग करनी ही पड़ती है। Through the years it has acquired the proportions of fine art. फिर वो बताती हैं कि इनके लिए ये कूड़ा बीनना एक फाइन आर्ट है, एक कला है कि इतने कूड़े में से एक गोल्ड का सामान ढूंढना, गोल्ड मतलब यहाँ पर वैल्यूएबल चीज़ें, तो इस पूरे कूड़े में से ऐसी कोई चीज़ पिक करना, जैसे कि कोई वैल्यूएबल चीज़ मिल जाए, वो एक फाइन आर्ट है, इनके लिए एक कला है। Garbage to them is gold, मतलब गार्बेज क्या है इन लोगों के लिए? गोल्ड है। It is their daily bread, a roof over their heads. Garbage इनके लिए एक डेली ब्रेड है, इससे इनका पेट भरता है, इसी से, इस गार्बेज की वजह से इनके छत, इनके सर के ऊपर छत है। Even if it is leaking roof, भले ही इनके सर के ऊपर वो छत लीक प्रूफ ना हो, वहाँ से पानी टपकता हो, बट स्टिल इनके लिए इस गार्बेज से अच्छा हाल फिलहाल कुछ नहीं है, क्योंकि यही इनके सर्वाइवल का पूरा साधन है। But for a child it is even more, लेकिन बच्चों के लिए गार्बेज का मतलब कुछ इससे भी ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपने, यहाँ ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर अनीस जंग ने कही है। सो बेसिकली यहाँ ये कहना चाह रही हैं कि जो इनके घर में एल्डर लोग हैं, जो बड़े बूढ़े लोग हैं, उनके लिए गार्बेज क्या है? सर्वाइवल है।
लेकिन अगर बच्चों की बात करें तो इन सीमापुरी में जो ये बच्चे हैं इनके लिए गार्बेज क्या है? गोल्ड है, ठीक है। I sometimes find a rupee even a 10 rupee note, Sahib says. Sahib कहता है कि गार्बेज में ना कभी-कभी उसे 1 रुपया तो कभी-कभी 10 रुपए का नोट भी मिल जाता है। और जब वो ऐसी बात कह रहा था ना, हिज आईज लाइटिंग अप, मतलब वो बड़ा ही खुश होकर ये बात कह रहा था। और तो लाइटिंग अप का मतलब क्या होता है? जब आप बहुत ही खुशी के साथ, जॉय के साथ कोई बात बोलते हैं। When you can find a silver coin in a heap of garbage, you don't stop scrounging, for there is a hope of finding more. अब साहिब आलम एनीस जंग को ये बताता है कि अगर इनको एक कूड़े के ढेर में कुछ सिल्वर कॉइन मिल जाता है, मतलब कोई छोटी मोटी वैल्यूएबल चीज़ मिल जाती है, तो सिल्वर कॉइन का मतलब यहाँ पर यह है कि कोई छोटी मोटी वैल्यूएबल चीज़ अगर इनको मिल गई तो ये अब कूड़े को और ज़्यादा बीनते हैं, क्योंकि इनके मन में ये होप होती है कि अगर ये उस कूड़े को और ज़्यादा बीनेंगे तो इनको और भी चीज़ें मिल जाएंगी। It seems that for children garbage has a meaning different from what it means to their parents. तो यहाँ पर एनीस जंग बताती हैं कि साहिब आलम की इस बात से ये लगता है कि इन बच्चों के लिए इस गार्बेज का मतलब बिल्कुल अलग है और इनके पेरेंट्स के लिए इस गार्बेज का मतलब बिल्कुल अलग है। For the children it is wrapped of wonder, for the elders it is a means of survival. जैसे कि मैंने अभी बताया था कि एल्डर्स के लिए ये एक सर्वाइवल, गार्बेज क्या है, एक सर्वाइवल का मतलब है, और चिल्ड्रन के लिए ये जो गार्बेज है बेसिकली ये है एक रैप्ड इन वंडर, मतलब इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें इनको लगता है छुपी होंगी जो इनको मिल जाएंगी, एक अद्भुत चीज़ है ये इनके लिए, इन्हें लगता है क-, इन, इनके लिए एक गोल्ड है बेसिकली। ये ध्यान रखना, चिल्ड्रन के लिए ये एक गोल्ड है गार्बेज, राइट, क्योंकि इनको नई नई चीज़ें यहाँ मिलती रहती हैं, इनको लगता है गार्बेज में कभी ये होगा तो कभी वो होगा, ये एक्साइटमेंट में उस कूड़े को बीनते हैं ये बच्चे। लेकिन एंडलर्स के लिए ये गार्बेज सिर्फ और सिर्फ एक सर्वाइवल है। One winter morning I see Sahib standing by the fenced gate of neighborhood club. तो एक दिन एनीस जंग साहिब आलम को देखती है कि वो ना एक फेंस्ड गेट के सामने खड़ा हुआ है और वहां पर वो एक गेम देख रहा है, watching two young man dressed in white playing tennis. So Sahib Alam दो यंग लोगों को देख रहा है जिन्होंने वाइट कलर के कपड़े पहने और टेनिस खेल रहे हैं। तो अब एनीस जंग साहिब आलम के पास जाती है तो साहिब आलम को, अ, साहिब आलम एनीस जंग को बताता है आई लाइक द गेम, वो कहता है मुझे ये गेम पसंद है। ही हम्स, मतलब वो धीमी सी आवाज़ में ये बोलता है, content to watch it standing behind the fence. और उसकी बातों से ऐसा लग रहा था कि वो इस गेम को पूरा देखना चाहता है विद कॉन्टेंट, मतलब ऐसे शांति से।
फिर आगे साहिब आलम कहता है, I go inside when no one is around, he admits. तो वो कहता है कि मैं ना कभी-कभी अंदर चला जाता हूँ जब अंदर कोई नहीं होता। The gate keeper lets me use the swing, और जो यहाँ का गेट कीपर है वो मुझे कभी-कभी झूला झूलने भी देता है। Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discoloured shirt and shorts. Someone gave them to me, he says in the manner of an explanation. तो यहाँ पर अनीस जंग बताती है कि साहिब ने भी ना टेनिस वाले जूते पहने हुए थे और वो जूते ना उसके कपड़ों से बिल्कुल मैच नहीं कर रहे थे, मतलब थोड़े से स्ट्रेंज लग रहे थे उस कप-, उसके कपड़ों के साथ, क्योंकि उसने कपड़े भी डिसकलर्ड पहने थे। कैसे, शर्ट अलग कलर की, शॉर्ट्स अलग कलर की, उसके नीचे टेनिस शूज़ पहने हुए थे, तो कुछ भी चीज़ ऐसे मैच नहीं कर रही थी। तो इसी बात पर साहिब आलम अनीस जंग को बताता है कि किसी ने मुझे ये जूते दिए थे, मतलब किसी ने मुझे जूते दिए हैं। The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. तो अब अनीस जंग कहती है कि वो तो पता ही चल रहा था कि वो जूते किसी ने उसको दिए हैं, क्योंकि वो जूते डिस्कार्डेड लग रहे थे, किसी अमीर बच्चे के वो डिस्कार्डेड जूते थे, क्योंकि उनमें से एक जूते पर होल था, छोटा सा उसमें एक होल बना हुआ था, तो इसीलिए वो उस रिच बॉय ने डिस्कार्ड कर दिए होंगे, वो अब नहीं पहनता होगा, तो उसने अब ये जूते किसको दे दिए, साहिब आलम को दे दिए। लेकिन साहिब आलम इनको बड़ी खुशी से पहन रहा है, उसके लिए उन जूतों में ये होल कुछ भी मायने नहीं रखता। तो ये जो उस जू-, उस जूते में छ-, थोड़ा सा एक छेद था, थोड़े फटे हुए से थे वो जूते, तो वो जूते ना इसको बिल्कुल भी बॉदर नहीं कर रहे थे। इसने बड़ी एक्साइटमेंट और एंथुजियाज्म के साथ वो जूते पहने हुए थे साहिब आलम ने। For one who has walked barefoot, even shoes with a hole is a dream come true. फिर अनीस जंग कहती हैं कि वो बच्चे जो नंगे पांव यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं, उनके लिए तो ऐसे जूते भी एक ड्रीम की तरह हैं जिन जूतों में चाहे होल ही क्यों ना हो, जिन जूतों में चाहे छोटा मोटा छेद भी क्यों ना हो, इनके लिए फिर भी जूते, ऐसे जूते पहनना एक ड्रीम कम ट्रू है। But the game he is watching so intently is out of his reach. फिर वो कहती हैं कि जिस गेम को वो इतनी शिद्दत के साथ देख रहा था ना, वो गेम इस साहिब आलम की रीच के बिल्कुल बाहर है। This morning Sahib is on his way to milk booth. अब एक दिन, अ, अनीस जंग साहिब आलम को देखती है कि वो मिल्क बूथ पर जा रहा था। In his hand is a steel canister, और उसके हाथ में एक स्टील का कैन उसने पकड़ा हुआ था, कैनिस्टर पकड़ा हुआ था।
I work now in a tea stall down the road. और साहिब आलम एनीस जंग को देखता है तो कहता है कि मैं अभी ना एक टी स्टॉल में काम करता हूँ जो रोड के पास में है। He says pointing in the distance, and साथ ही साथ वो उस टी स्टॉल पर भी पॉइंट करता है कि मैं वहाँ काम करता हूँ। वो देख रहे हो ना आप जो रोड के पास में टी स्टॉल है, मैं वहाँ काम करता हूँ। I am paid 800 rupees and all meals. Does he like the job, I ask. Well, अब इसके साथ साथ साहिब आलम ये भी बताता है कि उसे टी स्टॉल पर 800 रुपया पर मंथ मिलता है, साथ साथ उसे खाना भी मिलता है। फिर एनीस जंग ने इस बात पर यह पूछा कि क्या आपको ये जॉब पसंद है? His face I see has lost the carefree look. जैसे ही अनीस जंग ने यह पूछा कि क्या आपको टी स्टॉल पर काम करना पसंद आ रहा है, तो उसके फेस पर जो केयरफ्री लुक था वो अब लुक नहीं है। केयरफ्री लुक का मतलब यहाँ पर क्या है, जब वो कूड़ा बीनता था, रैग पिकिंग का काम करता था, तो वो अपनी, अ, लाइफ में खुद मास्टर था, राइट। वो केयरफ्री घूमता रहता था यहाँ वहाँ, चाहे वो नंगे पाँव ही क्यों ना घूम रहा हो, वो केयरफ्री था। लेकिन, अ, जब से ये टी स्टॉल पर काम करने लगा है, इसके फेस पर वो केयरफ्री लुक जा चुका है, क्योंकि अब ये किसी के अंडर काम करता है। ये लाइफ का अब खुद मास्टर नहीं है, क्योंकि इसका मास्टर अब कोई और है जो इसे पैसे देता है पर मंथ 800 रुपये। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over, over his shoulder. फिर वो कहती हैं कि जब ये रैग पिकिंग का काम करता था या कूड़े का जो वो बैग है, जो प्लास्टिक जिसमें ये प्लास्टिक बैग जिसमें ये सामान डालता रहता था कूड़ा बीन बीन कर, वो बैग इसे हल्का लगता था as compare to steel canister. मतलब जिस स्टील कैनिस्टर को आज इसने पकड़ा हुआ है, जिसकी वजह से इसको 800 रुपये पर मंथ मिलता है, वो इसे आज हैवी लग रहा है। The bag was his, the canister belongs to the man who owns the tea shop. Sahib is no longer his own master. फिर एनीस जंग ये कहती हैं कि उसे वो प्लास्टिक बैग जो जिसमें वो कूड़ा बीन बीन कर कुछ सामान डालता रहता था, वो बैग उसे हल्का लगता था। क्यों? क्योंकि वो बैग इसका खुद का था। लेकिन जो ये स्टील कैनिस्टर इसे बहुत हैवी लग रहा है, इसे एक बोझ लग रहा है, ये स्टील कैनिस्टर इसका नहीं बल्कि उस आदमी का है जहाँ पर, जिसके यहाँ ये टी शॉप पर काम करता है। और एनीस जंग ने ये देखा कि साहिब आलम टी स्टॉल पर काम कर रहा है, भले ही उसे 800 रुपये मिल रहे हैं, उसको भर पेट खाना मिल रहा है, बट ये खुश नहीं है क्योंकि Sahib is no longer his own master, कि अब वो अपनी इस दुनिया का खुद का मास्टर नहीं है। जब वो रैग पिकिंग करता था वो खुद का मालिक था, अपनी मर्जी से घूमता था, केयर फ्री रहता था, उसके ऊपर कोई बोझ नहीं था। लेकिन अब वो टी शॉप पर काम करता है, किसी और के लिए काम करता है, किसी और के अंडर काम करता है, भले उसे रुपए मिलते हैं बट अब वो केयर फ्री नहीं है एंड वो खुद का मास्टर नहीं है, मतलब खुद का अब वो मालिक नहीं है। अब उसकी ज़िंदगी कौन चला रहा है बेसिकली? वो इंसान जिसके अंडर साहिब आलम काम कर रहा है। इनफैक्ट जो ये स्टील का कैन भी है वो भी आज के टाइम पर इसे एक बोझ लग रहा है, जो कि प्लास्टिक बैग से देखा जाए तो लाइट था। मतलब ये जो स्टील का कैनिस्टर इसने पकड़ा हुआ था ना, ये इसके रैग पिकिंग वाले प्लास्टिक बैग से वैसे वजन में बहुत कम है, लेकिन वजन में भले ही कम है फिर भी इसे स्टील कैनिस्टर हैवी लगता है प्लास्टिक बैग से। रीज़न बीइंग ये स्टील कैनिस्टर इसका नहीं किसी और का है। तो अभी हमने साहिब आलम की स्टोरी कंप्लीट कर ली है। तो इस चैप्टर में दो स्टोरीज हैं, फर्स्ट कंप्लीट हो गई, अभी हम सेकंड स्टोरी के बारे में बात करेंगे। पहले मैं आप लोगों को सेकंड स्टोरी का ओवरव्यू दे दूं एंड then हम सेकंड स्टोरी को लाइन बाय लाइन समझेंगे। Lost spring की जो दूसरी स्टोरी है, इस स्टोरी का टाइटल है I want to drive a car, कि मैं एक कार ड्राइव करना चाहता हूँ। एंड ये स्टोरी है मुकेश की। तो मैं एक बार आपको इस स्टोरी का ओवरव्यू दे दूं, ओवरव्यू देने के बाद ही हम इसको लाइन बाय लाइन समझेंगे। देखो जो सेकंड स्टोरी है ये है मुकेश के बारे में। मुकेश कहाँ से बिलोंग करता है? फिरोजाबाद से। फिरोजाबाद हमारे इंडिया में ही एक टाउन है और ये टाउन ऐसा है, इसमें एक्चुअली ना छोटे-छोटे घर हैं, स्मॉल हट्स हैं एंड सारे के सारे जो स्मॉल हट्स एंड घर बने हुए हैं वो ना डिलैपिडेटेड कंडीशन में हैं। और इसी टाउन में मुकेश रहता है। मुकेश का एक सपना है कि वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता है, बट वो ऐसी पुअर फैमिली में है कि इसे बैंगल मेकिंग के काम में लगा रखा है। लेकिन इसका जो ये ड्रीम है ना, ये लास्ट तक रहता है। फिर अनीस जंग बता रही हैं कि मुकेश जो है ना, इसका सपना मोटर मैकेनिक बनने का भी है, साथ-साथ ये ना कार भी चलाना सीखना चाहता है। ये कहता है कि ये गैराज में जाकर मोटर मैकेनिक बनेगा और ये गाड़ी ड्राइव करना भी सीख लेगा। फिरोजाबाद में जितने भी घर हैं उन सभी घर में बैंगल मेकिंग का काम होता है। एंड बैंगल मेकिंग का जो काम होता है ना, कांच की चूड़ियाँ बनाने का काम, it is very hard work, क्योंकि इनको अंधेरे में बैठकर कांच के पीसेस चिपकाने पड़ते हैं। तो सिंस ये सब लोग डार्क में बैठकर काम करते हैं, अंधेरे में बैठकर, तो इसलिए इनकी आंखें एडजस्ट हो जाती हैं, अ, अंधेरे में, और सूरज की जो धूप है वो इनसे टॉलरेट नहीं हो पाती, जो डे लाइट है वो टॉलरेट इनकी आंखों से नहीं हो पाती। So that's why at the end of the day they lose up their sights, मतलब उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है।
एक दिन मुकेश जो है हमारी ऑथर अनीस जंग को अपने घर लेकर जाता है। तो जब अनीस जंग इसके घर जाती है उसे पता चलता है कि ये कितनी स्टिंकिंग लेन में रहता है एंड जो घर है, घर की हालात बहुत ख़राब हैं। मुकेश के घर में इसका एक बड़ा भाई है एंड बड़े भाई की एक वाइफ भी है। इसके अलावा इसके घर में इसकी, अ, जो ग्रैंड मदर है वो भी रहती है एंड फादर भी रहते हैं। तो जो ग्रैंड मदर है ना, ये कहती है अनीस जंग को कि, अ, हमारे, हम जो है ना बैंगल मेकिंग कास्ट में पैदा हुए हैं और ये हमारी डेस्टिनी है और ये गॉड गिवन वर्क है हमें, हमारा, तो इसलिए हम बैंगल मेकिंग का काम कभी नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये इजी नहीं है छोड़ना, because ये तो भगवान ने ही हमें दिया है, ये तो हमारा कर्म है बेसिकली। फिर इसके, और कर्म का मतलब यहाँ पर डेस्टिनी है। फिर इसके बाद अनीस जंग बताती हैं कि फिरोज़ाबाद में ही एक यंग गर्ल है सविता, जो बैंगल मेकिंग का काम करती है। लेकिन सविता जब इन कांच की बैंगल्स को, कांच के पीसेस को एक दूसरे से जोड़ती है, तो यहाँ पर अनीस जंग कहती है कि इस छोटी सी बच्ची को अभी इसका मीनिंग नहीं पता कि कांच की चूड़ियों का मतलब क्या है। तो वो कहती है कि जब वो ब्राइड बनेगी तब उसे पता चलेगा कि कांच की चूड़ियों का महत्व सुहाग होता है। बेसिकली ये सिंबलाइज करता है सुहाग को। इंडियन विमेन के लिए ये एक ऑस्पिशियस थिंग है कांच की चूड़ियाँ पहनना। इसके अलावा फिर at the end of the story, uh, Anees Jung कहती है कि वैसे तो फिरोज़ाबाद में रहने वाले हर घर में बैंगल मेकिंग का काम होता है और कोई भी बैंगल मेकिंग के अलावा कोई और काम कर नहीं सकता क्योंकि एक तो रिस्क लेने में इनको डर लगता है। लेकिन वो मुकेश की आँखों में एक जील देखती हैं, वो देखती हैं कि इसका जो ये सपना है ना मोटर मैकेनिक बनने का, वो आज भी इसकी आँखों में है और ये एक दिन पक्का मोटर मैकेनिक बनेगा। लास्ट में अनीस जंग मुकेश से ये भी पूछती हैं कि क्या तुम प्लेन नहीं उड़ाना चाहते? तो मुकेश को वैसे भी प्लेन्स के बारे में कुछ नहीं पता, बहुत ही कम एरोप्लेन ऐसे हैं जो फ्लाई ओवर करते हैं फिरोज़ाबाद से, तो मुकेश को उसके बारे में नहीं पता। तो मुकेश थोड़ी सी लो वॉल्यूम में कहता है नो, मैं प्लेन नहीं उड़ाना चाहता। लेकिन उसे इस बात का रिग्रेट नहीं होता, उसे कुछ पछतावा नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो तो आगे जाकर सिर्फ और सिर्फ मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। तो स्टोरी के एंड में अनीस जंग ये बताती है कि उसकी आंखों में जो जील है ना वो एट द एंड भी थी और वो पक्का एक दिन जाकर मोटर मैकेनिक बनेगा। Mukesh insists on being his own master. I will be a motor mechanic, he announces. Mukesh अपनी लाइफ में खुद का मास्टर वो बनना चाहता है एंड आगे जाकर वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है फ्यूचर में। Do you know anything about cars, I ask. Anees Jung उससे पूछती है कि क्या आपको कार्स के बारे में पता है?
तो वो आंसर करता है I will learn to drive a car, कि मैं कार चलाना सीख लूँगा। और जब ये बातें कहता है ना वो, वो स्ट्रेट एनीस जंग की आंखों में देख कर बोलता है कि मैं कार चलाना सीख लूँगा। His, his dream looms like a mirage amidst the dust of streets that fill his town Firozabad, famous for its bangles. Anees Jung कहती हैं कि फिरोजाबाद एक ऐसा टाउन है जो सिर्फ और सिर्फ बैंगल मेकिंग के लिए फेमस है। वहाँ पर हर छोटे बच्चे से लेकर बूढ़ा इंसान बैंगल मेकिंग के काम में लगा हुआ है और इन लोगों के बीच में मुकेश भी रहता है। अब यहाँ पर एनीस जंग ये बताना चाहती हैं कि एक ऐसी जगह है जहाँ पर हर कोई सिर्फ और सिर्फ बैंगल मेकिंग के ट्रेडिशन में ही लगा हुआ है, बैंगल मेकिंग का काम करते हैं और इन लोगों के बीच में मुकेश रहता है और उसका ये सपना है कि वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। सो, अब ये सपना उसका मिराज लगता है। मिराज का मतलब क्या होता है? एक ऐसी अनरियलिस्टिक होप जो शायद लगे पूरी हो बट प्रैक्टिकली वो पॉसिबल नहीं है। एक ऐसी अनरियलिस्टिक विश जो शायद पूरी ना हो। तो एनीस जंग यहाँ ये कहना चाह रही है कि एक ऐसा टाउन जिसमें सिर्फ और सिर्फ बैंगल मेकिंग का काम होता है और ऐसे टाउन में रहकर मुकेश के ये सपने मिराज लगते हैं। Every other family in Firozabad is engaged in making bangles. और फिरोजाबाद में हर एक फैमिली बैंगल मेकिंग का काम करती हैं। It is the centre of India's glass blowing industry where families have spent where families have spent generations working around furnaces, welding glass, making bangles for all the women in the land, it seems. Anees Jung यहाँ ये कह रही हैं कि जो ये फिरोजाबाद टाउन है, ये ऐसा लगता है कि ये ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री के लिए फेमस है, मतलब यहाँ पर बैंगल मेकिंग का काम होता है। तो फिरोजाबाद टाउन बैंगल मेकिंग का एक सेंट्रल एरिया है। हमारे ऐसा लगता है जैसे हमारे भारत में जितनी भी विमेन रहती हैं उन सभी औरतों के लिए जो चूड़ियाँ बनती हैं वो सिर्फ और सिर्फ फिरोजाबाद में ही बनती हैं। और यहाँ पर जो लोग रहते हैं उन्होंने अपनी जनरेशन्स निकाल दी, मतलब जनरेशन टू जनरेशन उनका ये ट्रेडिशन चलता आ रहा है कि वो बैंगल मेकिंग का काम ही करेंगे। और बैंगल मेकिंग के लिए वो फर्नेस में काम करते हैं, वो ग्लास को वेल्डिंग करते हैं। ग्लास वेल्डिंग करना मतलब ग्लास को मोल्ड करके उन चूड़ियों को गोल शेप देते हैं, राइट। तो एनीस जंग यहाँ ये बताना चाहते हैं कि यहाँ के लोग ना जनरेशन टू जनरेशन, इनका ये अपना ट्रेडिशन लगा लो भले ही कि भाई जनरेशन टू जनरेशन ये लोग सिर्फ और सिर्फ बैंगल मेकिंग का काम ही करते आ रहे हैं।
Mukesh's family is among them. None of them know that it is illegal for children like him to work in glass furnaces with high temperature in dingy cells without air and light. तो यहाँ पर अनीस जंग कह रही है कि मुकेश की फैमिली भी उन्हीं लोगों में से थी जो सालों साल से सिर्फ और सिर्फ बैंगल मेकिंग का काम कर रहे हैं। एंड कमाल की बात यह है कि फिरोजाबाद टाउन में किसी को भी ये नहीं पता था कि बच्चों के लिए ऐसी जगह पर काम कराना जहाँ पर, अ, हाई टेम्परेचर होता हो, आई I mean mean, बहुत गर्मी हो, क्योंकि जब ग्लास फर्नेसेस होती है ना तो इनमें जब बेंगल्स बनाई जाती हैं, क्योंकि ग्लास फर्नेसेस का मतलब है जहाँ पर कांच का काम किया जाता है, तो चाहे वो बैंगल मेकिंग का काम हो या कोई और काम हो, तो जहाँ पर ग्लास फर्नेसेस होती हैं वहाँ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है। तो यहाँ पर अनीस जंग बता रही है कि किसी को ये नहीं पता था कि बच्चों के लिए ऐसी जगह काम करना इलीगल है जहाँ पर हाई टेम्परेचर हो, ऐसी जगह काम करना इलीगल है जो डिंजी सेल्स हो। डिंजी सेल्स का मतलब एक डार्क एरिया, वहाँ पर ना तो लाइट है और ना ही एयर है। तो यहाँ ये कह रहे हैं कि ऐसी जगह काम करना बच्चों के लिए इलीगल है। कौन-कौन सी जगह? High temperature and dark area या dingy cells without air and light, क्योंकि वहाँ इतना डार्क रूम होता है ग्लास फर्नेसेस में कि सिर्फ और सिर्फ, अ, एक छोटा सा, अ, जो ऑयल लैंप होता है वो जलाया जाता है एंड वहाँ पर इतनी डार्कनेस होती है कि ना तो लाइट पास ऑन होती है ना ही एयर आती है अंदर। That the law if enforced, लेकिन अगर ये जो लॉ हम बात कर रहे हैं बच्चों के अधिकार के लिए, इसको अगर हम एनफोर्स कर देते हैं, could get him and all those 20,000 children out of the hot furnaces where they slog their daylight hours. Slog का मतलब क्या होता है? Hard work. तो यहाँ पर कह रहे हैं अनीस जंग कि अगर हम इस लॉ को इन पर अप्लाई कर दे, एनफोर्स कर दे, तो हम मुकेश को ही नहीं बल्कि इसके साथ-साथ 20,000 वो बच्चे जो इस हॉट फर्नेस में काम करते हैं, दिन रात वो स्लॉग करते हैं, मतलब वो इतना हार्ड वर्क करते हैं कि कभी-कभी उनकी आँखों की ब्राइटनेस भी चली जाती है, often losing the brightness of their eyes, कि कभी-कभी उनकी आँखों की रोशनी भी चली जाती है बच्चों की। तो ऐसे 20,000 बच्चों को हम निकाल सकते हैं ये कानून वहाँ अप्लाई करके। Mukesh's eyes beam as he volunteers to take me home, which he proudly says is being rebuilt. तो यहाँ अनीस जंग बता रही है कि अब जो मुकेश है ना वो अनीस जंग को उनके घर ले गया और वो बड़े ही ऐसे खुशी-खुशी लेके गया था। जब उसने ये कहा ना अनीस जंग को कि मेरे घर चलो, तो उसकी आँखों में एक चमक थी और उसने प्राउडली कहा कि उसका घर अभी-अभी रीबिल्ट हुआ है, मतलब रेनोवेट हुआ है।
We walk down stinking lanes choked with garbage. Anees Jung इनके घर चली जाती हैं। जब इनके घर जाती हैं तो उन्होंने देखा कि मुकेश का जो घर है ना वो स्टिंकिंग लेन्स में है, पतली पतली गलियां और उसमें स्टिंक आ रही है, स्मेल आ रही है, क्योंकि it was choked with garbage, वहां पर कूड़ा करकट जमा हो रखा था। Past homes that remain hovels with crumbling walls, wobbly doors, no windows. तो यहाँ पर अनीस जंग बता रही हैं कि वहां पर जो घर थे ना वो बेसिकली स्लम की तरह बने होते थे, जैसे स्लम एरिया में होते हैं। एंड हर घर की जो दीवारें थी वो क्रम्बलिंग थी, मतलब ऐसी थी जैसे मानो अभी गिर जाएंगी। तो वहां पर जो घर थे ना वो डिलैपिडेटेड से थे एंड वॉबली डोर्स थे, अनस्टेडी डोर्स, उनमें कोई विंडोज भी नहीं थी घरों में। Crowded with families of humans and animals coexisting in a primeval state. And घर ऐसे बने हुए थे जैसे कि प्रीमिवल स्टेट में होते हैं, मतलब ऐसे पुराने जमाने टाइप्स के, जैसे कि प्री हिस्टोरिकल हाउसेज हों। तो वो जो पुराने जमाने पुराने टाइप्स के जो घर थे वो कैसे थे, बेसिकली वो स्लम एरिया की तरह बने हुए थे। वॉल्स क्रम्बल्ड थी, डोर्स अनस्टेडी थे, उनमें कोई विंडो भी नहीं थी घरों में। एंड सभी घर में एक चीज़ उन्होंने देखी कि सभी घर क्राउडेड थे, क्योंकि हर घर में ह्यूमंस एंड उनके एनिमल्स को एग्जिस्ट कर रहे थे, मतलब जो लोग रहते थे उनके साथ साथ उनके एनिमल्स भी उसी घर में रह रहे थे। He stops at the door of one such house. और अब अनीस जंग बता रही कि मुकेश एक ऐसे ही घर में रुका जो कि प्रीमिवल स्टेट में था, जिसकी दीवारें क्रम्बल्ड थी एंड डोर्स अनस्टेडी थे, ना ही घर में विंडो थी। Bangs a wobbly iron door with his foot. तो अब उसने क्या किया, जो घर का दरवाज़ा है ना, जो अनस्टेडी दरवाज़ा था, उसको उसने बैंग किया, मतलब ऐसे उसको उसने बेसिकली एक हिट किया उस पर। एंड पुशेज इट ओपन. और उसने अपने पाँव से हिट इसलिए किया था क्योंकि उसे वो दरवाज़ा खोलना था। We enter a half built shack. तो वो बता रही हैं कि वो अब ऐसे घर में एंटर हुई जो कि एक हाफ बिल्ट शैक थी, मतलब आधी बनी हुई शैक। शैक का मतलब होता है हट, मतलब एक तरीके की झोपड़ी या एक ऐसा कच्चा सा मकान था वो। In one part of it thatched with dead grass, और वहां पर एक जगह ग्रासेस पड़ी हुई थी। Is a firewood stove over which sits a large vessels of sizzling spinach leaves. और वहां पर एक फायरवुड स्टोव था, मतलब चूल्हा था वहां पर, एंड चूल्हे में क्या हो रखी थी, वहां पर खाना बनाने के लिए इन्होंने स्पिनच लीव्स रखी हुई थी। और इनको कैसे पता चला कि वहाँ पर स्पिनच लीव्स थी? क्योंकि उनकी सिजलिंग हो रही थी। तो जब स्पिनच लीव्स को आप मतलब पालक के जो पत्ते जब उसे पकाते हो तो उसकी आवाज़ आती है, तो उसे सिजलिंग नॉइस कहते हैं, ठीक है। तो ये कह रही हैं कि वहाँ पर एक फायरवुड स्टोव था, उसके ऊपर बड़ा सा वेसल रखा हुआ था एंड उसके अंदर स्पिनच लीव्स पक रही थी। On the ground in large aluminium platters are more chopped vegetables. तो उसने ये देखा कि ग्राउंड पर एक बड़ा सा एल्यूमिनियम का प्लेट रखा हुआ है जिसमें चॉप्ड वेजिटेबल्स है, कटी हुई, अ, सब्जियां रखी हुई हैं। A frail young woman, frail का मतलब है weak and thin. So a frail young woman is cooking the evening meal for the whole family. फिर उन्होंने ये देखा कि एक यंग वुमेन है जो काफ़ी थिन एंड वीक थी, काफ़ी पतली एंड कमज़ोर थी, वो पूरी फैमिली के लिए खाना कुक कर रही थी। Through eyes filled with smoke she smiles. और जैसे ही उस फ्रेल यंग वुमन ने एनीस जंग को देखा, उसने स्माइल किया, जबकि उसकी आंखें उस फायरवुड स्टोव के स्मोक से भर गई थी। क्योंकि चूल्हे में जो स्मोक निकलता है ना, उससे आंखों में पानी आ जाता है, तो उसकी आंखों में ऐसे पानी आ गया था उस धुएं की वजह से, और फिर भी वो एनीस जंग को देखकर उसने स्माइल की। आगे एनीस जंग बता रहे हैं कि वो फ्रेल यंग वुमन कौन थी, वो ये, अ, जो सबके लिए खाना बनाती है वो थी कौन एक्चुअली में। She is the wife of Mukesh elder brother. Mukesh का जो बड़ा भाई है उसकी वो वाइफ थी। Not much older in years, और वो इतनी भी ज़्यादा एज में नहीं थी। She has begun to command respect as the bahu, the daughter in law of the house, already in charge of three men, her husband Mukesh and their father. फिर अनीस जंग बता रही हैं कि हालांकि वो ज़्यादा एज की नहीं थी, लेकिन वो इस घर की बहू थी, राइट? क्योंकि उनकी शादी जो हो गई वो घर की बहू हो गई, और बहू के ऊपर एक जिम्मेदारी होती है, राइट? उस तरीके से वो बता रही हैं कि वो घर की क्या थी, बहू थी, मतलब आप ये कह सकते हो daughter in law of the house. और वो तीन लोगों का ध्यान रखती थी, अपने खुद के हस्बैंड का, मुकेश का एंड इन दोनों के जो पिता थे उनका। इन तीनों के लिए वो खाना बनाती थी, इनका ध्यान रखती थी। When the older man enters, she gently withdraws behind the broken wall. तो यहाँ पर अनीस जंग बता रही हैं कि इनके घर में जैसी कोई ओल्डर मैन एंटर करता था, वैसे ही ये जो इनके घर की डॉटर इन लॉ थी वो जाकर एक ब्रोकन वॉल के पीछे छुप जाती थी। And brings her veil closer to her face, और अपना फेस वेल कर लेती थी, मतलब घूंघट कर लेती थी अपने फेस पर। As custom demands, daughter in law must veil their faces before male elders.
एंड यहाँ पर एनीस जंग बता रहे हैं कि इनके कस्टम में यही था कि जो घर की बहू है वो अपने से बड़े जो भी मेल एल्डर्स हैं उनके सामने घूंघट रखती थी, ठीक है। एंड ये रिवाज इनका मस्ट था। In this case the elder is an impoverished bangle maker. और वो बता रहे हैं कि इनके केस में जो एल्डर था वो कौन था? मुकेश और उसके बड़े भाई के पिता, ठीक है। और वो क्या थे? वो बैंगल मेकर थे और एक इम्पॉवरिश्ड बैंगल मेकर थे, मतलब बहुत ही गरीब। तो यहाँ ये यूँ बताना चाह रही हैं कि, अ, जो उनके घर में जो सबसे बड़े थे वो कौन थे? बैंगल मेकर, जो कि पुअर थे, ठीक है। लेकिन फिर भी इनके घर की जो बहू थी वो इनके सामने घूंघट करती थी। Despite long years of hard work, first as a tailor, then as a bangle maker. Anees Jung यहाँ पर बता रहे हैं कि मुकेश के जो, अ, फादर थे उन्होंने सालों साल बहुत मेहनत की है, पहले एज अ टेलर और फिर बाद में वो बैंगल मेकिंग के काम में आ गए। तो टेलर के बाद उन्होंने बैंगल मेक, अ, मेकिंग का काम किया। He has failed to renovate a house, और उन्होंने अपना घर रेनोवेट करना, मतलब एक तरीके से वो काफ़ी चीज़ों में ऐसे उन्होंने बताया कि फेल हो गए थे, जैसे कि उन्होंने अपना घर रेनोवेट नहीं कराया क्योंकि हाउस बिल्कुल डिलैपिडेटेड था। Sends his two sons to school, अपने बच्चों को, दोनों बच्चों को, मुकेश एंड उसके बड़े भाई को स्कूल नहीं भेजा। All he has managed to do is teach them what he knows, the art of making bangles. फिर एनीस जंग बता रही है कि उन्होंने इन पूरे सालों में बस यही काम किया कि जो उनको आता था बैंगल मेकिंग का काम, आर्ट, वो अपने बच्चों को सिखाया rather than sending them to school. It is his karam, his destiny, says Mukesh's grandmother. तो मुकेश की ग्रैंड मदर एनीस जंग को कहती है कि ये ना इनके भाग्य में लिखा था, इसके कर्म में लिखा था। क्या कर्म में लिखा था? बैंगल मेकिंग का काम। तो यहाँ पर ये किसको डिनोट करे? तो मुकेश की जो ग्रैंड मदर है, जो दादी है, वो कह रही हैं कि बैंगल मेकिंग का काम ना मुकेश के फादर जो है उनके कर्म में लिखा था, उनकी डेस्टिनी में लिखा था, मतलब ये भगवान ने ही हमें काम दिया है। Who has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass of bangles. And Mukesh की जो ग्रैंड मदर हैं, तो उन्होंने अपने हस्बैंड को, मतलब मुकेश के दादाजी को अंधे होते हुए देखा। अंधे होते हुए कैसे देखा? एक्चुअली होता ये है, जब बैंगल मेकिंग का काम होता है, उसमें जब पॉलिशिंग की जाती है और डार्क रूम में काम किया जाता है, तो बहुत सारे लोग अपनी आई साइट को लूज कर देते हैं। तो यहाँ पर एनीस जंग यही बता रही हैं कि देखो ये बात वो कह रहा है कि ये उसकी डेस्टिनी में है जिसने खुद के हस्बैंड को अंधा होते हुए देखा, उनकी आई साइट चली गई थी। क्यों? क्योंकि वो एक ग्लास मेकिंग का काम करते, सॉरी बैंगल मेकिंग का काम करते थे और उन बैंगल मेकिंग में काम करते वक्त जब ग्लास पर और बैंगल्स पर पॉलिश की जाती है तो उसके डस्ट की वजह से आंखें ब्लाइंड हो जाती हैं। Can a God given lineage ever be broken? And ये ग्रैंड मदर जो है ना मुकेश की, ये कहती हैं कि सालों साल जो फैमिली का ट्रेडिशन है, जो भगवान ने हमें दिया है, वो तोड़ा नहीं जा सकता जल्दी से। Born in the caste of bangle makers. अब वो कहते हैं कि हम बैंगल मेकिंग की कास्ट में ही पैदा हुए हैं। कौन कह रहा है ये बात? मुकेश की grandmother. They have seen nothing but bangles. और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ बैंगल्स ही देखी हैं, चाहे घर की बात कर लो, यार्ड की बात कर लो, या फिर उनके पड़ोसियों के जो घर हैं उनकी बात कर लो, उनके यार्ड की बात कर लो, या फिर फिरोजाबाद टाउन में गलियों की बात कर लो, हर जगह उन्होंने बैंगल्स ही बैंगल्स देखी हैं। स्पाइरल ऑफ बैंगल्स, और बैंगल्स के जो स्पाइरल है मतलब ऐसे गोल गोल बैंगल्स देखिए हर कलर की, चाहे वो सनी गोल्ड हो, ग्रीन कलर हो, रॉयल ब्लू कलर हो, पिंक हो, पर्पल हो, every colour born out of seven colours of the rainbow. तो वो बता रही हैं कि रेनबो के जो सात कलर होते हैं और उन सात कलर से जो नया कलर बन सके वो सभी कलर उन्होंने बैंगल्स में देखे हैं। और वो सभी कलर जो हैं अनकैम्प्ड यार्ड्स में एक ढेर लगाकर पड़े हुए हैं। Lie in the mounds in unkempt yards का मतलब क्या है कि ढेर लगाकर वो हर जगह गली गली फिरोजाबाद के, अ, ज-, अ, मतलब स्ट्रीट्स में सभी बैंगल्स यूं पड़ी हुई हैं और ये लोग उन पर जो है एक तरीके से, अ, इतना अटेंशन पे नहीं करते क्योंकि सारा ही फिरोजाबाद बैंगल मेकिंग के काम में है। Lie in the moons in unkept yards are piled on four-wheeled handcrafts. Anees जंग बता रही हैं कि फिरोजाबाद की हर गली में आपको वहाँ बैंगल्स दिखेंगी, वो भी जो ये अनका, अनकैम्प्ड यार्ड है। अनकैम्प्ड का मतलब होता है अनटाइडी, जिसका बिल्कुल ध्यान ना दिया जाए, तो ऐसी गलियों में आपको बैंगल्स के ढेर मिल जाएंगे। इसके अलावा जो फोर व्हील्ड हैंड, अ, कार्ट्स होती हैं जिनको हाथों से खींचा जाता है, तो चार पहिए की वो कार्ट जिसको हाथों से खींचा जाता है उन पर भी इन बैंगल्स के ढेर रखे हुए हैं। और इन हैंड कार्ट्स को पुश किया जाता है यंग मैन के द्वारा, मतलब जो बड़े यंग मैन है ना वो क्या करते हैं, वो नौजवान लोग इन हैंड कार्ट्स को पुश करते हैं। And narrow lanes of the shanty town, और ये जो शैंटी टाउन है मतलब जो फिरोजाबाद की गलियां हैं, इसमें आपको रफली बिल्ट स्मॉल हट्स मिलेंगी। तो यहाँ फिरोजाबाद को शैंटी टाउन कहा गया है क्योंकि फिरोजाबाद की हर गली में आपको ऐसे रफली बिल्ट हट्स मिलेंगे। सो इस शैंटी टाउन में ये यंग मैन इन फोर व्हील्ड हैंड कार्ट्स को पुश करते हुए घूमते हैं। And in dark hutments next to lines of flames of flickering oil lamps sit boys and girls with their fathers and mothers welding pieces of colored glass into circle of bangles. Anees Jung बता रही हैं कि फिरोजाबाद की गलियों में आपको ऐसे डार्क हटमेंट्स मिलेंगे जहां पर इतना ज़्यादा अंधेरा होता है, बस रोशनी का क्या होता है वहां पर साधन, एक ऑयल लैंप जला हुआ होता है और उसकी भी फ्लेम्स फ्लिकर करती हैं, और इतने अंधेरे में लड़के लड़कियां अपने मदर एंड फादर के साथ वहां बैठकर बैंगल मेकिंग का काम करते हैं। वो इतने अंधेरे में ये जो बैंगल्स होती है ना, इनका सर्कल बनाने के लिए जो कांच के पीसेस होते हैं ना, उनको वेल्ड करते हैं, मतलब कांच के पीसेस को ज्वाइन करते हैं और ज्वाइन कर करके उन कांच के पीसेस का एक सर्कल बनाते हैं, circle of bangles. Their eyes are more adjusted to the dark than to the light outside. और इनकी जो आंखें हैं ना, वो अंधेरे में काम कर करके अंधेरे, अ, को लेकर एडजस्टेड हो गई हैं rather than, uh, adjusted with light outside. मतलब अंधेरे में सारा दिन बैठ के ये लोग बैंगल मेकिंग का काम करते हैं, कांच के पीसेस को ये ज्वाइन करते हैं, तो इनकी जो आँख, आंखें हैं ना, वो अंधेरे में एडजस्ट हो चुकी हैं और इसी वजह से कई बार इन लोगों की आई साइट लूज हो जाती है, मतलब आई साइट गुम हो जाती है, आई साइट चली जाती है, क्योंकि इनकी आंखें ज़्यादा डार्क में एडजस्टेड होती है, ना कि लाइट में। तो यहाँ बेसिकली अनीस जंग ना एक तरीके से इनकी पिटी कंडीशन बता रही हैं कि ये जो बच्चे हैं ना, ये 18 साल, I mean adults होने से पहले ही अपनी आई साइट लूज कर देते हैं, क्योंकि इनकी आंखें डार्क में ज़्यादा एडजस्टेड होती हैं और सूरज की रोशनी को बर्दाश्त नहीं कर प-, कर पाती इनकी आंखें। तो इसीलिए 18 इयर्स होने से पहले ही ये लोग अपनी आंखें लूज कर, मतलब आई साइट लूज कर देते हैं। Savita, a young girl in drab pink dress, sits alongside an elderly woman. अब अनीस जंग एक यंग गर्ल को देखती हैं जिसका नाम है सविता। इसने पिंक कलर की एक ड्रैब ड्रेस पहनी हुई है। ड्रैब मतलब फेडेड। तो सविता ने एक फेडेड सी पिंक कलर की ड्रेस पहनी हुई है और वो एक एल्डर वुमेन के साथ बैठी हुई है। Soldering pieces of glass, soldering मतलब जोड़ना, ज्वाइन करना। एंड सविता भी क्या काम कर रही है, तो ये छोटी सी बच्ची पीसेस ऑफ ग्लास को, कांच के टुकड़ों को जोड़ रही है, सोल्डर कर रही है।
As her hands move mechanically, और उसके हाथ इतने स्किलफुल है वो ये काम करने में कि फटाफट से उसके हाथ मूव कर रहे हैं मैकेनिकली, जैसे कि उसके हाथ टोंग्स ऑफ अ मशीन हो, मतलब एक मशीन से बने हुए जैसे उसके हाथ। तो बेसिकली यहाँ वो ये कहना चाहती है कि सविता ना इतनी स्किलफुल है ये काम करने में कि वो फटाफट से इन कांच के पीसेस को ज्वाइन कर रही है। I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps make. फिर वो कहती हैं कि शायद ये छोटी सी बच्ची सविता को बैंगल्स की सैंक्टिटी पता भी नहीं होगी, इसे पता भी नहीं होगा कि बैंगल्स क्यों बनाई जाती हैं। It symbolises an Indian woman's सुहाग। फिर वो कहती हैं कि जो कांच की चूड़ियां हैं ना, वो हमारे यहाँ भारतीय विमेन की नज़र में एक सुहाग है, एक ऑस्पिशियसनेस है मैरिज में, मतलब एक इसे शुभ माना जाता है। It will dawn on her suddenly one day when her head is draped with a red veil, her hands dyed red with henna and red bangles rolled onto her wrists. So यहाँ पर अनीस जंग कह रही हैं कि अभी तो ये छोटी सी बच्ची जो सविता है ना, इसको बैंगल्स की सैंक्टिटी नहीं पता, इसे नहीं पता ये इंडियन विमेन की लाइफ में सुहाग को सिंबलाइज करती है, इसको शादियों में शुभ माना जाता है कांच की चूड़ियों को। But she will dawn one day, मतलब she will realise one day, एक दिन उसे एहसास होगा, उसे पता चलेगा जब वो एक दुल्हन बनेगी, ठीक है, when she will become a bride. तो जब वो एक दुल्हन बनेगी उस टाइम पर उसके सर पर एक लाल कलर का चुनरी उड़ाया जाएगा, इसके अलावा उसके हाथों पर लाल कलर की मेहंदी होगी एंड उसके हाथों में लाल रंग की बैंगल्स होंगी, कांच की चूड़ियां होंगी लाल कलर की। And she will then become a bride. और जब वो एक दुल्हन की तरह तैयार होगी, दुल्हन बनेगी, तो उस दिन उसे ये रियलाइज होगा कि इन कांच की चूड़ियों का क्या इंपॉर्टेंस है इंडियन विमेन की लाइफ में। Like the old woman beside her who became one many years ago. तो वो कहती है कि जैसे कि ये जो सविता जिस ओल्ड वुमेन के साथ में बैठी हुई है, इस ओल्ड वुमेन को पता होगा कि कांच की चूड़ियों का क्या महत्व है, because she became one many years ago. That means कि वो भी एक टाइम पर सालों पहले दुल्हन बनी थी। तो एक दुल्हन को इन कांच की चूड़ियों का इंपॉर्टेंस पता होता है। She still has bangles on her wrist but no light in her eyes. And ये जो ओल्ड वुमेन है, इसके हाथों में आज भी ये कांच की चूड़ियां हैं, बट आंखों में रोशनी नहीं है। एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया, she says. और जो ये लेडी है ना, ओल्ड वुमेन, ये क्या कहती है कि एक वक्त का सेर भर खाना इन्होंने खाया नहीं है।
In a voice drained of joy, और उसकी आवाज़ में वो जॉय नहीं था। She has not enjoyed even one full, one full meal in her entire life. तो वो कहती है अनीस जंग कि इस लेडी ने अभी तक वन फुल मील भी नहीं आज तक इंजॉय किया एंटायर हर लाइफ टाइम, अपनी पूरी ज़िंदगी में। That's what she has reaped. तो यहाँ पर अनीस जंग कहना चाहती हैं कि बचपन से ये ओल्ड वुमेन काम करती आ रही है कांच की चूड़ियों का, ठीक है, आज इसने कांच की चूड़ियाँ पहनी हुई हैं बट आंखों में रोशनी की कमी है। और इस काम में इसने अभी तक क्या पाया, एक वक्त का फुल मील भी नहीं पाया। कहने का मतलब है कि एंटायर लाइफ टाइम इसने अभी तक एक वक्त का प्रॉपर खाना नहीं खाया और इस काम से अभी तक इसे यही मिला। क्या मिला? आंखों की रोशनी चली गई और खाना पेट भर भी नहीं खाया। Her husband, an old man with a fla-, with a flowing beard, says, I know nothing except bangles. और इसके हस्बैंड क्या कहते हैं कि मुझे बैंगल्स के अलावा कुछ भी काम नहीं आता। All I have done is make a house for the family to live in. और मैंने अपनी मेहनत से बैंगल मेकिंग के काम से पूरी ज़िंदगी बस एक ही चीज़ कमाई, वो क्या है? अपना घर। तो मैंने एक घर बनाया जिसमें मेरी फैमिली रह सके। Hearing him, one wonders if he has achieved what many have failed in their lifetime. He has a roof over his head. तो जब ये, अ, इस ओल्ड वुमेन का हस्बैंड ये कहता है कि इसने पूरी ज़िंदगी कुछ कमाया हो या ना कमाया हो, बट इसने एक घर बना कर दे दिया जिसमें इसकी फैमिली रहे, तो ये बात सुनकर हर कोई इंसान ऐसे आश्चर्यचकित होगा, क्योंकि लोग पूरी ज़िंदगी काम करते रहते हैं, पूरी ज़िंदगी हार्डवर्क करते रहते हैं, बट स्टिल वो एक घर बनाने में फेल हो जाते हैं। एटलीस्ट ये चाहे बैंगल मेकिंग का काम करता हो, बट इसके पास रहने के लिए छत तो है। The cry of not having money to do anything except carry on the business of bangle making bangles, not even enough to eat, rings in every home. Rings in every home का मतलब है हर घर की यही कहानी है फिरोजाबाद में। तो फिरोजाबाद में हर घर की एक ये कहानी है कि भले ही वो ये रोते रहें कि उनके पास पैसा नहीं है, भर पेट खाना नहीं है, फिर भी वो ये जो बिजनेस है ना बैंगल मेकिंग का, इस बिजनेस को कैरी ऑन करते रहते हैं। तो ये बिजनेस इनका कैसे चलता है? Generation to generation. The young man echo the lament of their elders. Lament means complain. तो ये जो यंग मैन है, यहाँ फिरोजाबाद टाउन के जो नौजवान हैं, वो भले ही अपने एल्डर्स की तरह कंप्लेन करते रहें कि उनके पास खाना नहीं है प्रॉपर, उनके पास पैसा नहीं है, बट स्टिल वो इसी बिजनेस में हैं। मतलब उनमें ना इतनी शक्ति नहीं है कि वो एक रिस्क ले लें दूसरे बिजनेस में जाने के लिए। उसके पीछे भी रीज़न क्या है? उनकी पॉवर्टी। मतलब इतने गरीब लोग हैं ये, ये अपने ड्रीम्स को पूरा नहीं कर पाते जैसे कि मुकेश का सपना है।
Little has moved with time it seems in Firozabad. देखो वैसे देखा जाए तो टाइम के साथ जो है चीज़ें चेंज हो जाती है, बट फिरोज़ाबाद में हम देख रहे हैं कि टाइम के साथ ऐसा कुछ चेंज नहीं हुआ। पहले भी इसी बिजनेस में थे ये लोग, आज भी इसी बिजनेस में हैं। Years of mind numbing toil have killed all the initiative and the ability to dream. तो यहाँ पर कह रहे हैं अनीस जंग कि सालों साल ये माइंड नंबिंग टॉयल करते आ रहे हैं, मतलब एक ऐसा काम जिसमें इनका जो सर है ना, जो माइंड है वो नम हो जाता है, टॉयलिंग करते हैं, मतलब इतना हार्ड वर्क ये करते हैं, इसकी वजह से इनके जो इनिशिएटिव हैं, जो प्लान्स हैं, जो इनके ड्रीम्स हैं, जो सपने हैं, वो सब मर जाते हैं, वो सब किल हो जाते हैं। Why not organize yourselves into a cooperative? I ask a group of young men. तो अनीस जंग एक ग्रुप ऑफ यंग मैन से बात करती है और कहती हैं कि तुम एक अपना कोऑपरेटिव क्यों नहीं बना लेते। These young men have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers. तो जो ये यंग मैन है ना, ये एक्चुअली मिडल मैन के सर्कल में फंसे हुए हैं और इन्हीं मिडल मैन ने इन यंग मैन्स के, यंग मैन के फादर एंड फोर फादर को भी अपने सर्कल में ट्रैप कर रखा है। तो बेसिकली यंग मैन का मतलब यहाँ पर क्या है? सो एक्चुअली ना ये यंग मैन वो लोग हैं जो कि keepers of the law, policeman, politicians, bureaucrats, मतलब वो लोग जो हायर अथॉरिटी पे हैं, जो रिच लोग हैं, उन्होंने ना इन यंग मैन को एंड इनके फादर्स एंड फोर फादर्स को ट्रैप कर रखा है एक विशियस सर्कल में। तो इसमें होता क्या है कि इन यंग मैन की या जितने भी बैंगल मेकिंग के प्रोसेस में ये गरीब लोग हैं, इन पर अत्याचार होता है। एक्चुअली किस तरीके का, देखो जब भी इन बैंगल मेकिंग प्रोसेस में जितने ये पुअर लोग हैं, इनके पास पैसों की कमी होती है, तो ये लोन पर पैसा उठा लेते हैं और ये लोन पर पैसा उठाते हैं इन्हीं मिडिल मैन से, तो फिर उन पर जो है ये मिडिल मैन इंटरेस्ट लगा लगा कर इनको अपने जाल में फंसाए रखते हैं अपने बेनिफिट के लिए। तो यहाँ पर ये बात कह रही हैं कि अनीस जंग ने फिर इन यंग मैन से बात की, तुम एक काम करो ना, तुम एक अपना कोऑपरेटिव बना लो। Even if we get organised, we are the ones we are the ones who will be hold up by the police, beaten and dragged to jail for doing something illegal, they say. जब अनीस जंग इनको कहती है कि तुम अपना एक कोऑपरेटिव, एक संगठन बना लो, इस बात पर ये लोग रिप्लाई करते हैं कि ये ऐसा इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि पुलिस फिर इन्हीं को क्वेश्चन करेगी, इन्हीं को मारेगी, पीटेगी, इनको जेल लेकर जाएगी, एक इस जुर्म में ये कहकर कि तुम कुछ इलीगल कर रहे हो। तो कहने का मतलब है कि ये लोग इन मिडिल मैन के अगेंस्ट आवाज़ नहीं उठा सकते। अगर ये आवाज़ उठाने की कोशिश करेंगे तो पुलिस इन्हें जेल में बंद कर देगी। There is no leader among them, no one who could help them see things differently. Anees Jung कहती है कि बात तो एक्चुअली में ये है कि इनके ग्रुप में कोई लीडर ही नहीं है, कोई ऐसा लीडर जो इन्हें दूसरा रास्ता दिखा सके। Their fathers are as tired as they are. ये भी उसी, उसी तरह थक गए हैं जैसे इनके फादर्स और फोर फादर्स थक गए हैं। They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. Apathy मतलब लैक ऑफ कंसर्न, कि जब आप बहुत गरीब होते हो ना तो आपको किसी चीज़ का ध्यान नहीं रहता सिवाय खाने के, फुल मील के। तो यहाँ पर ये कहती है कि ये सब लोग बैंगल मेकिंग के प्रोसेस में जो गरीब लोग हैं ये इस स्पाइरल में ये घूमते ही रहते हैं और इस चक्रव्यूह से ये बाहर नहीं आ पाते। पॉवर्टी से मतलब गरीबी से, apathy, apathy to greed, greed to injustice, ये इन चीज़ में घूमते रहते हैं। ठीक है, एक तरफ स्पाइरल जो है वो कैसा है, यहाँ पर पॉवर्टी है तो पॉवर्टी से अपैथी, अपैथी से ग्रीड, ग्रीड से इनजस्टिस, तो ये पूरा जो सर्कल है इनका, ऐसे इसी सर्कल में ये फंसे रहते हैं। Listening to them I see two distinct worlds. उनको सुनने के बाद एनीस जंग को ये रियलाइज हुआ कि एक्चुअली यहाँ पर ना दो अलग-अलग वर्ल्ड हैं जो एक दूसरे के खिलाफ हैं। एक फैमिली वो है that is caught in a web of poverty, एक फैमिली वो जो गरीब फैमिली है, गरीब, गरीबी के जाल में जो फंसे हुए हैं, burdened by stigma of caste which they are born. और ये जो गरीबी के जाल में फंसे हुए लोग हैं इनके ऊपर एक ये बोझ है कि ये बैंगल मेकिंग कास्ट फैमिली में जन्मे हुए हैं, तो इसीलिए ये बैंगल मेकिंग के अलावा कोई और काम नहीं कर सकते। The other circle which is vicious circle, एक ऐसा सर्कल जो दूसरों पर अत्याचार करता है, तो उसमें कौन-कौन है? साहूकार्स, middleman, policeman, keepers of the law, bureaucrats. Bureaucrats वो लोग होते हैं जो हायर ऑफिशियल्स होते हैं, जो गवर्नमेंट में हाई पोजीशंस पर बैठे हुए हैं, एंड द पॉलिटिशियंस। तो यहाँ पर ये कहते हैं एक फैमिली वो जो गरीबी के जाल में फंसी हुई है और दूसरी वो जो कि इन पर अत्याचार करते रहते हैं और इनको अपने ट्रैप में फंसाए रखते हैं।
Together they have imposed the baggage on the child. और इन सब लोगों ने, साहूकार, middleman, policeman, keepers of the law, bureaucrats, politicians, इन सब ने एक साथ मिलकर इन बच्चों पर बैगेज बना दिया, एक बोझ बना दिया, that he can not put down, जो कि ये बैंगल मेकिंग प्रोसेस के जो बच-, में जो बच्चे हैं ना, ये इस बोझ को हटा नहीं सकते। ये before he is aware he accepts it naturally, as naturally as his father. फिर यहाँ पर कहती है कि जो ये बच्चे हैं इनको इस चीज़ की अवेयरनेस होने से पहले ही, क्या अवेयरनेस कि इनको एक बोझ तले, अ, दबाया जा रहा है, तो ये अवेयरनेस होले, होने से पहले ये नेचुरली वो काम एक्सेप्ट कर लेते हैं जो इनके फादर करते आ रहे हैं, which is bangle making process. To do anything else would mean to dare. और अगर ये बच्चे बैंगल मेकिंग प्रोसेस के अलावा कुछ और काम करना चाहें तो ये एक डेयर, एक करेज माना जाता है। And daring is not part of his growing up. और डेयरिंग इनके ग्रोइंग अप का पार्ट नहीं है। जैसे कि अगर मुकेश की बात की जाए, when I sense a flash of it in Mukesh I am cheered. फिर एनीस जंग कहती हैं कि जब उनको ये दिखता है मुकेश की आंखों में कि वो एक एम्बिशियस पर्सन है, एक एम्बिशियस बच्चा है जो आगे जाकर एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है, ना कि एक बैंगल मेकिंग प्रोसेस में वो इसके तले दबना चाहता है। I want to be motor mechanic, he repeats. तो एनीस जंग कहती हैं कि मुकेश की नज़रों में साफ-साफ एक ये सेंस ऑफ फ्लैश, एक ये चीज़ देखी जा सकती है कि वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता है, वो अपने फैमिली ट्रेडिशन को नहीं फॉलो करना चाहता। तो ये सुनकर और ये देखकर एनीस जंग काफ़ी खुश होती हैं एंड मुकेश कहता है कि मैं एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। He will go to garage and learn. वो गैराज जाएगा, मोटर मैकेनिक का काम सीखेगा। But garage is a long way from his home. Garage उसके घर से काफ़ी दूर है। I will walk, he insists. तो इस बात पर मुकेश रिप्लाई करता है तो कोई नहीं, अगर दूर है मैं पैदल पैदल चला जाऊंगा। फिर एनीस जंग पूछती है, do you also dream of flying a plane, कि क्या तुम प्लेन उड़ाना चाहते हो, क्या तुम्हारा ये एक सपना है? ही इज सडनली साइलेंट. वो एकदम से मुकेश चुप हो जाता है ये सुनकर। नो ही सेज, तो उसने कहा नहीं, मेरा ऐसा कोई सपना नहीं है। स्टेयरिंग एट द ग्राउंड, और वो इस टाइम पर जमीन को देखता हुआ ये बात बोलता है, क्योंकि यहां से हम एक चीज समझ रहे हैं कि उसे शायद पता ही नहीं है कि एरोप्लेन कैसे उड़ाया जाता है, क्या ये चीज़ है। उसने एरोप्लेन कभी देखे नहीं, और देखे भी हैं वैसे भी फिरोजाबाद से ऊपर बहुत ही कम एरोप्लेन उड़ते हैं, तो इसलिए उसका ये सपना नहीं है।
In his small murmur there is an embarrassment that has not yet turned into regret, and he is content to dream of cars that he sees hurtling down the street of his town. Few airplanes fly over Firozabad. तो यहाँ पर जब अनीस जंग ये पूछती है ना एयरप्लेन के बारे में कि क्या तुम प्लेन उड़ाना चाहते हो, तो वो एक मरमर मतलब लो वॉल्यूम में कहता है नो। और इस टाइम पर जब वो ग्राउंड पर देख रहा होता है तो उसे एक एम्बेरसमेंट फील होती है, बट उसे पछतावा नहीं है किसी चीज़ का। उसे ये पछतावा नहीं है कि मैं प्लेन नहीं उड़ाना चाहते, चाहता, बल्कि मैं तो बस गाड़ी चलाना और गाड़ी का काम सीखना चाहता हूँ, मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। उसके मन में ये पछतावा इसलिए नहीं था कि रीज़न बीइंग उसने एयरप्लेन्स देखे ही नहीं है। अनीस जंग को ये समझ में आ गया था, उसने सिर्फ गाड़ियां चलती हुई देखी हैं। So he sees hurtling down the streets of his town, that means कि उसने अपने टाउन में गाड़ियां चलती हुई देखी हैं और यही उसका एक सपना है कि वो गाड़ियों का काम करे। वो ना तो मोटर मैकेनिक बल्कि साथ-साथ वो गाड़ी भी कहता है वो सीखना चाहता है, राइट। तो उसका गाड़ियों का सपना है। And few airplanes fly over Firozabad, मतलब वैसे भी फिरोजाबाद में बहुत ही कम एरोप्लेन है जो फ्लाई ओवर करते हैं। अगर करते तो शायद वो ये सपना भी रख पाता एयरप्लेन उड़ाने का, राइट। लेकिन सिंस वहाँ पर एयरप्लेन्स फ्लाई ओवर नहीं करते तो इसीलिए, अ, मुकेश को भी इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। और यहीं पर हमारा जो, अ, चैप्टर का सेकंड पार्ट है वो कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video. कोई भी कमेंट, अ, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। Thank you.